Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टाइम यूज़ सर्वे, समय उपयोग सर्वेक्षण। तो दोनों ही लैंग्वेज में हम इसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो टाइम यूज़ सर्वे क्या है, जो कि इस चीज़ में हेल्प करता है कि इंडिविजुअल्स द्वारा टाइम स्पेंड जो किया गया है डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटी में। तो जो प्राइमरी ऑब्जेक्ट था टाइम यूज़ सर्वे का वो क्या था, क्या मेज़र करना जो पार्टिसिपेशन रेट है महिलाओं का, पुरुषों का, जो भी अदर ग्रुप्स हैं पर्सन के, ठीक है, और अनपेड और पेड एक्टिविटीज़ दोनों में। तो जो सर्वे था वो एक इंपॉर्टेंट सोर्स था इन्फॉर्मेशन का कि जो टाइम स्पेंड किया जा रहा है अनपेड केयर, भाई पेड का तो हमें पता लग जाएगा कि भाई आठ घंटे दस घंटे नौकरी करी, लेकिन जो अनपेड केयर गिविंग एक्टिविटी जैसे हाउस वाइफ होती हैं, ठीक है, सुबह से लेकर शाम तक रात तक काम करती हैं, लेकिन उनको कोई भी पेमेंट नहीं दी जाती है, ठीक है। तो वो अनपेड में आ गया। तो unpaid volunteer work, unpaid domestic service, producing activity household member सब इसके अंदर इन्वॉल्व थे, भाई इनके डेटा कलेक्ट किए गए। तो ये जो टाइम यूज सर्वे था ये सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा था हमें, ठीक है, किस पे भी स्पेंड किया गया टाइम का, लर्निंग पे, सोशलाइजिंग पे, leisure activity, self care activity, सब चीज़ इसमें इन्वॉल्व थी, ठीक है। हिंदी वाले स्टूडेंट देख लेना, अ, समझा तो मैं हिंदी में ही रही हूँ। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने कंडक्ट करा था पहली बार इंडिया में टाइम यूज सर्वे, कब, जनवरी दिसंबर 2019 में। और जो सर्वे का जो मेजर था वो क्या था, पार्टिसिपेशन रेट और टाइम स्पेंड मेजर करना, किसमें, पेड एक्टिविटीज़, केयर एक्टिविटी और अनपेड एक्टिविटीज़ में। और फीचर क्या थे, जो कवरेज है इसमें कित, कित, कितना कवर किया गया, ए one lakh thirty eight thousand seven hundred nineteen households को कवर किया गया। रूरल में इतने थे एटी टू थाउजेंड के अप्रॉक्स और अर्बन में फिफ्टी फाइव थाउजेंड के अप्रॉक्स। इन्फॉर्मेशन जो थी टाइम यूज़ में वो कलेक्ट की गई थी ईच मेंबर से, ठीक है, जो छः साल से तक के बच्चे थे और उनसे ऊपर के जो मेंबर थे उनसे यहाँ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की गई थी। तो जो सर्वे में एनुमरेट हुआ वो four lakh forty seven thousand two hundred fifty person जो थे सिक्स ईयर से लेके अबव तक, इसमें उनसे इन्फॉर्मेशन यहाँ कलेक्ट की गई थी। और सेकंड में डेटा कलेक्शन किस के थ्रू हुआ, यहाँ पर्सनल इंटरव्यू के थ्रू हुआ। और इन्फॉर्मेशन जो थी इसमें ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए जो स्टार्ट हो जाती थी सुबह चार बजे से। जो प्रेजेंटेशन था यहाँ एस्टीमेट का, ठीक है, वो क्या था कि यहाँ पे जो रिजल्ट थे, ठीक है, वो ऑल एक्टिविटीज़ को देखे गए थे टाइम स्लॉट में, ना कि सिर्फ मेजर एक्टिविटी को। लेकिन जो टाइम यूज़ का जो रिपोर्ट थी टाइम यूज़ की इंडिया में ट्वेंटी नाइनटीन में, उसमें जो एस्टीमेट था, ठीक है, मेजर एक्टिविटी को कंसीडर किया गया था टाइम स्लॉट में। जो रिजल्ट थे वो प्रेजेंट किए गए थे वही छः साल से लेके अबव तक के जो मेंबर्स थे उनके उनके थ्रू, भाई उनके जो भी उसमें उनसे जो डेटा कलेक्ट किया गया था। अब जो की इंडिकेटर टाइम यूज सर्वे का वो कैसे कैलकुलेट था, participation rate in a day, एक दिन में कितना पार्टिसिपेशन रेट है किसी भी एक्टिविटी में, तो वो कैलकुलेट कैसे किया जाता था, percentage of persons performing that activity during the day. Average time spent in a day per participant for an activity calculated by considering those who participate in that activity.
Estimate of average time in a day in different activity derived by considering only participate in the activity are referred to as average time spent in a day per participant. तो एवरेज टाइम कैसे निकाला जा रहा था कि भाई जो उस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है, जो पर्सन उस पर्टिकुलर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उससे उनका एवरेज टाइम निकाला जा रहा है कि भाई वो इतना टाइम इस एक्टिविटी को दे रहे हैं। Average time spend in a day per person for an activity is calculated by considering all the person irrespective of whether they participate in the activity or, or not. अब average time spend in a day, ठीक है, तो उसमें कंसिडर किया गया सारे पर्सन्स को, चाहे उन्होंने उस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करा है या नहीं करा है, ठीक है। ये हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, ये आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.